नमस्कार में पिंटू शिंग यादो आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तों भूशपूरी अक्ट्रेश अकांशा दूबे की मौत मामले में च्योकाने वाला सत्च शामने आया है फोरेंसिक जाज के बाद पोस्त मौटर को प्राथमिक रिपोर्ट में मौत की वज़ा को लेकर बड़ा खुला सा हुआ है हलाकि पोस्त मौटर रिपोर्ट को अभी तक सील बंद करके रखा गया है अकांशा दूबे के विश्रा को शुरक्षित रखा गया है इस मामले में अरिजनल सीपी संतोसिंग का कहना है कि अकांशा दूबे की मौत मामले को लेकर सभी पहलों पर जाज की जा रही है पुलिस शुत्रों के मुदाबिक पहली नजर में अकांशा की मौत हैंगी यानि की फासी की कारण ही हुई है तो वहीं अकांचा दुबे के बिसरा को शुरक्षित रखा गया है अकांचा दुबे के मौत के बाद फॉरेंचिक टीम ने जाच की है इस जाच के मताबे कमरे की उचाई की नाब, बोडी की हाइट, कले के निसान के अनुशार और बोडी के प्रेसर के कारण है अकांचा की मौत हुई है जो की एक सिरुसाइड माना जा रहा है कमरे से मिली है खोली शाराब की बोतल, अकांचा की मौत के बाद पॉलिश को उस कमरे में खोली शाराब की बोतले मिली है इसके अलावा फंदे से लटकता शौब विस्तर पर था इसके मौत की वज़ा को लेकर सवाल उठ रहे थे कि यह हत्या है यह आत्म हत्या है वहें इस मामले में अकांचा दूबे की मा मधुदूबे ने सिंगर समर सिंग और उसके भाई यानि की संजे सिंग पर अपनी बेटी के हत्या कराने का आरोब लगाया है वहीं बात करें तो समर सिंग के भाई ने धमकी दिया था मधुदूबे जो अकांचा दूबे की मा हैं उन्होंने आरोब लगाया कि समर सिंग के भाई संजे सिंग ने एक कैस मार्ज को अकांचा को जान से मारने की धमकी भी दिया था इसके चार दिन बाद ही अकांचा का सो फंदे से लटकते मिला इस गटना से चंद गंटे पहले अकांचा एक दोज की बड़े पार्टी में भी गई थी उसके बाद वो रात करीब दो बजे कीवत के साथ होटर लवटी और उसके बाद इंस्टाग्राम पर लाइव आकर रो रही थी और सुब़ जो खबर आई वाकर चोकाने वाली थी और खबर ये थी किया कांचा दूबे ने इस दुनिया को अलभीदा के दिया है लेकिन जिस तरीके का पोस्ट मॉर्डम रिपोर्ट आया है और जो सक्ष ने उनके जिनमदीन पार्टी के बाद छोड़ने के लिए गया था उसका क्या रिपोर्ट है अभी तक पुलिस जो है उक्वेन कहीं देने में बच रही है और इसको अभी तक शुरक्षित रखा गया है आगे का जवे सी खबर आएगा सबसे पहले मैं आपको बताता रहोंगा इसलिए सब्सक्राइब करका जूरे रहे हैं ठीक है ताने बाद